कि आपके लिए फिर से इस दो कोलर से काना जी के लिए पॉंचू बनाना बताऊंगी और पॉंचू बनाने के लिए हमने देखी टैन नमबर सलाईली है दो कलर ली है तो यह हम जो आपको पॉंचू बनाना बताएंगे यह कम से कम तीन चार नमबर काना जी को आराम से आएगा ये मेरे को कमेंट आया था कि मैं दिवारा से लड़ो गोपाल के लिए पॉंजू बनाना बताओं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें और कमेंट करके जरूर बताएं मेरा पॉंजू आपको कैसा लगा तो चलिए बनाना इस्टार्ट करते हैं किस तरह से हमने बनाना है फ्रेंज हम एक तरफ से बना भी चुके हैं ये देखिए ये ये हमारी उल्टी तरफ है और ये हमारा सीधि है अगर आप इस तरह का पॉंचू आप अपने बच्चों के लिए बनाना चाहती है तो ज्यादा फंदे ले करके आप इस तरह का पूंचू अपने बच्चों के लिए भी बना सकती है ये देखिए मैंने यहां से 12 फंदे डाले हैं और 12 फंदे डालके मैंने इसमें देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँ, छे, साथ, आठ, नो, दस दस जालियां मैंने डाली है, ये देखिए अगर आपने कोई भी डिजाइन नीचे बनाना है तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में लिखके बता सकते हैं किस तरह से आपने नीचे को डिजाइन बनाना है ये देखिए इस तरह से तो चलिए मैं दूसरा पड़त आपको बताती हूँ किस तरह से हमने बनाना है देखिए फ्रेंज मैंने बारे फंदे इसमें डाल लिये हैं और मैं आपको ये बहुत ही इजी तरीके से और बहुत ही सिंपल तरीके से आपको बताऊंगी आपको जल्दी ही आ जाएगा इस तरह से अब इतलक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया आए तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें लाइक करें शेयर करें और कमेंट करके जरूर बताएं आप जब हमें कमेंट करते हो हमें बहुत अच्छा लगता है यह देखिए इस तरह से और इधर से भी मैं एक सलाई इसी तरह बनाऊँगी यह देखिए इस तरह से यह देखिए तो देखिए मैंने एक सलाई बना ली है इसके बाद देखिए हम इसमें पांच फंदे इस तरह से उल्टे बनाएंगे तीन चार पांच और पांच फंदे मैं इधर रखूँगी और इन दोनों पे बीच में जाली डालूँगी तो देखिए किस तरह से जाली है और आप को जैसा ठीक लगाया आप उस तरह से जालियां इसमें डालने यह देखिए उल्टी सलाई हम सारी उल्टी ही बनाएंगे इसमें हमने कुछ नहीं करना है यह देखिए इस तरह से यह देखिए यह देखिए आपको जिस तरह का कलर पसंद है आप उस तरह से इसमें कलर लगा सकती हैं यह देखिए इस तरह से अभी हां से मैं इसमें ब्लैक कलर लगा दूँए यह देखिए इस तरह से और हमने ब्लैक कलर की एक उल्टी और एक सीधी सलाइएं इसी तरह डालनी हैं दो दो सलाइएं यानि कि एक तरफ से एक सलाई यह देखिए इस तरह से इस तरह से यह देखिए इस तरह से तो देखिए फ्रेंज मैंने एक सलाई बना ली है इसके बाद हम यह से इसमें फिर से यह पिंक कलर को ही लगा देंगे इस तरह से इसमें हमारे नीचे को यह फंदे बढ़ते हुए जाएंगे यह देखिए इस तरह से और मैं इसमें इसी तरह दस जालियां बना दूंगी और चार लाइना में बलेक कलर की लगाऊंगी इसमें जैखिए इस तरह से यह देखिए इस तरह से हर सलाई पर हमने उल्टी और सीधी एक सलाई बनानी है इसके बाद हमने इसमें कलर चेंज करते हुए जाना है और आप इसमें अगर जादा बलेक कलर की दूसरे कलर की जादा सलाई डालना चाहती है तो चार चार सलाई आपने हिसाब से इसमें बना सकती है यह देखिए इस तरह से तो हम देखिए इसी तरह इसमें दस जालियां डाल लेते हैं फिर इसके बाद आपको दिखाएंगे यह देखिए इस तरह से फ्रेंस हमने यह दस जालियां इसमें डाल ली हैं यह देखिए इस तरह से और हम ब्लेक कलर पे हैं यहां से हम यह देखिए इसी कलर से इसमें बॉर्डर बनाएंगे इस तरह से यह देखिए और आपको जैसा ठीक लगता है आप उस तरह से बॉर्डर बना ले दो फंदे हमने बनाए और वापिस हम यहीं से हो जाएंगे यह देखिए इस तरह से तो देखिए इस तरह से मैं तीन फंदे हो गए मेरे पास यह देखिए इस तरह से फिर मुझे यहीं से वापिस होना है और एक एक फंदा लेते हुए जाना है यह देखे इस तरह ऐसे अब चौता फंदा हमने ले लिया है इस तरह ऐसे यह देखिए और हम यहीं से वापिस हो जाएंगे यह देखे इस तरह ऐसे यह देखिए चार फंदे मेरे पास है और हम पांचमा फंदा लेंगे यह 5 फंदे के मेरे पास अब मुझे हैं इसे वापिस होना आइं यह देखें इस तरह से और 5 फंदे होने के बाद मैं देखें किस तरह से बंध करूंगी ये देखिए इस तरह से अब हमें ये चार फंदे बंद करने इस तरह से ये देखिए ये देखिए चार फंदे मेरे बंद हो गए है अब फिर से मैं इसी तरह एक-एक फंदा लेती जाओंगी और जब मेरे पास पांच फंदे हो जाएंगे तो इस तरह से मैं बंद कर दूँगी यह देखिए इस तरह का यह बॉर्डर आएगा बंदा हुआ यह देखिए इस तरह से और यह हमारे लिड्डो गोपाल की ड्रैस बनके तैयार हो जाएगा यह देखिए यह हैं इसे वापिस यह देखिए इस तरह से और यह पांच मां फंदा आप मैं लेने जा रही हैं यह देखिए इस तरह से और यह हैं इसे वापिस हो जाएंगे और फिर से हम पांच फंदे हमारे पास हो गए हैं पांच फंदे फिर से हम इसमें बंद कर देंगे यह मैं पांच फंदे फिर से इस तरह से बंद कर दूंगी यह देखिए यह देखिए इस तरह से यह मेरा बॉडर इस तरह से बनता हुआ आएगा तो चलिए हम सारा बॉडर इसी तरह बन कर लेते फिर इसके बाद मैं आपको दिखाऊंगी हमने इसको घटा दिया है इस तरह से यह देखिए अब इसी धागे से हम इसकी देखिए सुई डाल के सिलाई करेंगे देखिए इस तरह से यह देखिए दो पर्त मेरे बन के रेड़ी है इस तरह से इसको हम उल्टा करेंगे देखिए इस तरह से और इसको हम ऐसे सीधा रखेंगे यह देखिए और इस तरह से हम तो देखिए मैं उल्टी तरफ से इस तरह से रखके ये देखिए सिलाई करूंगी इधर की मुझे इस तरह से सिलाई करनी है और यहां से इस तरह से यहां की सिलाई करनी है तो चलिए सिलाई कर लेते हैं देखिए किस तरह से हमने सिलाई को करना है ये देखिए इस तरह से मैं इसको सिलूंगी ये देखिए और मुझे यहां तक ही सिलाई करनी है ये ये देखिए यहां तक ही यहां तक मुझे सिलाई करनी है इसकी ये देखिए और ये लेड़ गोफाल का पॉंचुक बन के तयार है दूसरी तरब के भी हम इसी तरह सिलाई करेंगे ये देखिए इस तरह से इधर की भी मैं इसी तरह सिलाई करूँगी तो चलिए इसको सिल लेते हैं फिर दिखाते हैं आपको फ्रेंस ये सिलके रेड़ी है दौनों तरब से हमने इसकी सिलाई कर लिए ये देखिए इस तरह से तो चलिए इसको सीधा कर लेते हैं ये देखिए इस तरह से हमने इसको ये सीधा कर लिया है ये देखिए और ये हमारा पॉंच्यू बन के तियार है ये देखिए इस तरह से हमने इसको सिल दिया है ये देखिए ये देखिए इस तरह से तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेर करें और कमेंट करके जरूर बताएं ये मेरा पॉंच्चो आपको कैसा लगा ये देखिए इस तरह से तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई बाई